दोस्तों, Soft Skills इम्प्रूवमेंट के द्वारा आप लाइफ में बहुत ऊंचाइयों तक जा सकते हैं, चाहे आप जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, किसी भी फील्ड में हो। केवल डिग्री के द्वारा आप उन ऊंचाइयों तक नहीं पहुंच सकते जहां आप पहुंचना चाहते हैं। इसके लिए आप में Soft Skills का होना बहुत ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल नॉलेज साथी पर। दोस्तों, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ हो, सोशल लाइफ हो या फिर आपका करियर, कहीं भी Soft Skills आपके हाथ में एक ऐसी चाबी है जिससे आप अपनी सफलता का ताला खोल सकते हैं, यानी कि आप अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। Soft Skills एक ऐसी आर्ट है जो अगर बाय बर्थ है तो उसको बढ़ाया जा सकता है और यदि नहीं है तो इसे सीखा जा सकता है। दोस्तों, आप कभी भी किसी कंपनी में जॉब के लिए जाते हैं तो आपके सभी ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स देखने के साथ-साथ आपकी Soft Skills भी देखी जाती हैं। ये सिर्फ इसलिए देखी जाती हैं कि आपके पास लोगों से बातचीत करने और उन्हें समझने की कितनी कैपेसिटी है। एक तरह से Soft Skill को बात करने और लोगों से व्यवहार बनाने का तरीका भी कहा जा सकता है। दोस्तों, कहीं भी जॉब करने के लिए सिर्फ और सिर्फ हमारा प्रोफेशनल स्किल्स ही काफ़ी नहीं है, बल्कि इसके साथ-साथ Soft Skills भी होना ज़रूरी है। यदि आप कहीं भी जॉब के लिए जाते हैं तो आप में प्रोफेशनल स्किल्स होना भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन तेज़ी से बढ़ते समय के साथ सिर्फ प्रोफेशनल स्किल्स होना ही पर्याप्त नहीं है। इसके साथ-साथ आप में Soft Skills का होना भी बहुत ज़रूरी है, जो कि आपको हमेशा आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि Soft Skills में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। सबसे पहले है communication skills, दूसरी है leadership skills, तीसरी है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, चौथी है टाइम management स्किल्स और पांचवी है आपकी क्रिएटिव थिंकिंग, यानी कि out of the box thinking. दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि Soft Skills को इम्प्रूव कैसे करें। Soft Skills एक ऐसी आर्ट है, एक ऐसी कला है जिससे आप अपनी ज़िंदगी का हर दरवाज़ा खोल सकते हैं। आप हर सफलता हासिल कर सकते हो, चाहे वो आपकी खुद की पर्सनल लाइफ हो या फिर आपका करियर। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले आता है आपका communication स्किल, यानी कि आपका बात करने का हुनर। किसी व्यक्ति को सफल बनाने के लिए उसका बोलने का तरीका बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। फिर चाहे वो कन्वर्सेशन अपने किसी अधिकारी से हो, यानी कि अपने किसी बॉस से हो, या फिर आपके साथ काम करने वाले साथी से, यानी कि आपके कोलीग से। हमेशा सही जगह पर सही भाषा का चयन करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा दोस्तों, इसमें आता है आपका आई कांटेक्ट रखना। आप जब भी किसी से बात करें उसके सामने देखकर ही उससे बात करें। ऐसा करने से आप सामने वाले का उसके चेहरे से हाव-भाव और उसकी आंखों से उसकी भावनाओं को और भी बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
क्योंकि जब भी हम बोलते हैं तो हमारा चेहरा और हमारी आंखें बहुत कुछ बोल जाती हैं। हमेशा जब भी किसी से बात करें तो आई कांटेक्ट बना के रखें। दोस्तों, थर्ड आता है इसमें लीडरशिप स्किल्स। यदि आप में टीम लीड करने की स्किल्स हैं तो आपकी सफलता को और भी तेजी से बढ़ा सकता है, क्योंकि टीम लीडिंग वही व्यक्ति कर सकता है जिसमें कुछ करने का जुनून हो, जो लोगों को साथ लेकर चल सकता हो। यदि आप में ये क्वालिटी नहीं है तो आप इसे हमेशा बढ़ाने के लिए प्रयास करें। दोस्तों, हमारी चौथी स्किल्स है बी कॉन्फिडेंट, यानी कि हमेशा आत्मविश्वास से कोई भी बात कहें। यदि आप किसी से बात कर रहे हैं तो उस बात को आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कहें, क्योंकि हम जब भी कोई बात कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं तो सामने वाले का उस बात पर और भी ज़्यादा भरोसा हो जाता है और उसमें कॉन्फिडेंस भी आ जाता है। ऐसा करने से लोग आपकी बात आसानी से मान भी लेते हैं और उस पर ट्रस्ट भी करते हैं। दोस्तों, अगली है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स। यदि आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करना नहीं जानते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि आपको इसका बहुत बड़ा नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। यदि आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें अच्छी तरह से जानते हैं तो आप होने वाले नुकसान से आसानी से बच सकते हैं। दोस्तों, इसमें अगली आती है टाइम मैनेजमेंट स्किल्स। यदि आप में लीडरशिप स्किल्स हैं और आप में टाइम मैनेजमेंट स्किल्स नहीं हैं तो आप पूरी तरह से अधूरे हैं। Soft skill का टाइम मैनेजमेंट स्किल्स एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप चाहे कितने भी बड़े व्यक्ति बन जाएं, यदि आपको टाइम मैनेजमेंट करना नहीं आता तो इसका आपको बुरा परिणाम भी मिल सकता है। दोस्तों, समय एक ऐसी ताकत है जिसकी मदद से हम किसी पर भी जीत हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, अगली है हमारी थिंकिंग स्किल्स, यानी कि हमारा सोचने का तरीका। व्यक्ति की सोच ही उसे बड़ा बनाती है। आप चाहे कितने ही बड़े व्यक्ति बन जाएं, यदि आपकी सोच सही नहीं है तो आप वहां पर कम समय तक ही रह पाते हैं, क्योंकि सोच एक ऐसी चीज़ होती है जो व्यक्ति को सबसे अलग बनाती है। आपकी थिंकिंग स्किल्स ही आपको सफलता के ऊंचे शिखर तक पहुंचा सकती हैं, इसलिए हमेशा अपने सोचने का हुनर बढ़ा रखें। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि Soft Skills के क्या-क्या लाभ हैं। यदि आपके पास Soft Skill है तो आप किसी भी जॉब को बहुत ही अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि बहुत से लोग होते हैं जिन्हें उनके बिहेवियर की वजह से जॉब से निकाल दिया जाता है। उनके लिए Soft Skill बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी साबित हो जाता है। Soft skill इसलिए देखा जाता है ताकि पता चल सके कि वो व्यक्ति कितना ईमानदार है, यानी कि कितना ऑनेस्ट है और अपने काम के लिए कितना ज़्यादा सीरियस है। Soft skill की मदद से आप सभी लोग किसी भी जॉब पर बहुत ही लंबे समय तक टिक सकते हैं और अपने बिहेवियर से अच्छे से अच्छी पोस्ट को हासिल कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि Soft Skills के बहुत से फायदे होते हैं, लेकिन कभी-कभी कुछ लोगों को Soft Skills की नॉलेज नहीं होती है। वो इन स्किल्स को अपने सर्टिफिकेशन कोर्स को ज्वाइन करके ऑनगोइंग कोर्स के साथ भी सीख सकते हैं।
इससे आपको जॉब मिलने में आसानी होती है, एज वेल एज आप भी अच्छा इंप्रेशन क्रिएट कर सकते हैं अपने इंटरव्यूज में। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। धन्यवाद।